आइए हम आपको ले चलते हैं Three phase electric loco simulator के अंदर कैसे ट्रेनिंग दी जाती है वो दिखाते हैं। और यहाँ पर अंदर आप देख सकते हैं कि यहाँ ट्रेनिंग दी जा रही है और यहाँ लोको पायलट्स हैं और ये खास तरीके की जगह है। यहाँ पर सामने स्क्रीन्स हैं जिनमें तमाम चीज़ें हैं जिनके बारे में बताया जा रहा है और इसके बारे में और ज़्यादा जानकारी देने के लिए हमारे साथ रस्तोगी जी हैं। आइए उनसे बात करते हैं। रस्तोगी जी, यहाँ पर क्या हो रहा है?
ये हमारा जो मेन Simulator है उसका ऑब्जर्वर रूम है और दूसरी तरफ जहाँ पर ये इंस्ट्रक्टर बैठे हुए हैं जो इसको पूरा कंट्रोल करते हैं। ऑब्जर्वर रूम में हमारे पास चार स्क्रीन है और छः लोगों को हम यहाँ से ट्रेनिंग देते हैं। दो लोग हमारे मेन Simulator के अंदर काम करते हैं। तो जो दो लोग मेन Simulator में काम करते हैं वही सब चीज़ें ये छः लोग भी यहाँ से ऑब्जर्व करते हैं।
मतलब अंदर ट्रेनिंग चल रही है और वो ट्रेनिंग किस तरीके से हो रही है, उसका फ़ायदा कैसे उठाया जाए, उसके लिए यहाँ पर हम कह सकते हैं छः लोको पायलट यहाँ पर सीधा-सीधा देख रहे हैं कि क्या-क्या हो रहा है और उनकी भी ट्रेनिंग चल रही है। तो सर यहाँ पर क्या देख रहे हैं ये लोग?
यहाँ पर देखिए, मैं आपको अगर स्क्रीन में दिखाऊं तो जो मेरा सबसे पहले वाली स्क्रीन है वो लोकोमोटिव के स्क्रीन को शो करती है, जो फर्स्ट नंबर की स्क्रीन है।
यानी जो सबसे पहले
ये लोकोमोटिव के अंदर जो मेरा A panel, B panel, C panel, A nine, S A nine है, जो लोकोमोटिव में ड्राइवर काम करता है वो सारी की सारी ऑपरेशंस यहाँ पहली स्क्रीन में दिखाई देती हैं। जो उसके नीचे वाली स्क्रीन है उसके अंदर लोको पायलट में एक सीसीटीवी कैमरा लगा हुआ है कैब के अंदर, वो बताता है कि क्या एक्टिविटी कर रहा है और क्या बातचीत कर रहा है। जो तीसरी स्क्रीन है ऊपर वाली, वो मेरे विंडो स्क्रीन को शो करती है कि जब लोकोमोटिव मेरा चल रहा है तो विंडो पे उसको क्या-क्या दिखाई दे रहा है। और जो चौथी और लास्ट स्क्रीन है उसमें हमारा सिग्नल एक्सचेंज करना, sectional speed, line speed, signals कौन-कौन से आने वाले हैं, कौन से स्टेशन आने वाले हैं, कर्व की लोकेशन, ये सब इंडिकेट करता है।
तो यहाँ पर तमाम जानकारी है और ये जानकारी अपने आप में महत्वपूर्ण है क्योंकि इसी की आदत डाली जाती है। और यहाँ पर सर, यहाँ मैं देख रहा था कि और क्या हो रहा है सर,
एक मैं इनको ये एक चीज़ और आपको ऐड करना चाहता हूँ कि जब हमारा लोकोमोटिव या हम ट्रेनिंग देते हैं, जैसे 40 मिनट्स का एक सेशन दिया, तो उसमें जो फॉल्ट्स हम डालते हैं वहाँ पर ड्राइवर तो उसको एक्नॉलेज करता ही है, साथ में हमारे जो ये ऑब्जर्वर STATION पे बैठे हुए हैं इनको भी एक ये मार्कर दिया गया है। इस मार्कर से ये लोग भी अपनी ऑब्जर्वेशन बताते हैं कि भाई हमारा जो है ना, जैसे सपोज करो कि ड्राइवर ने अगर कोई फॉल्ट आया और उस वक्त उसने करेक्टिव एक्शन नहीं लिया, तो यहाँ से ये इंडिकेशन दे करके बताएंगे कि इसने ये गलत काम कर दिया है। यहाँ पर
मतलब यहीं से ये बता सकते हैं क्या गड़बड़ हुई।
यस यस, तो ये अपना भी इनपुट इसमें दे सकते हैं। तो साथ में जो हमारे जो दो अंदर ड्राइवर और को पायलट ट्रेनिंग ले रहे हैं, ये भी यहाँ से ऑब्जर्व करके बता सकते हैं कि इन्होंने ये काम गलत कर दिया या ऐसे इसको करना चाहिए था। तो they are also active participants in this training.
तो यहाँ पर ये ख़ास बात है कि जो लोग ये बैठे देख रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि चुपचाप ये देख रहे हैं, इस पर नज़र रख रहे हैं, कोई गड़बड़ हो रही है जिस पर अगर अंदर जो लोको पायलट जिसकी ट्रेनिंग चल रही है, अगर वो कुछ सही तरीके से रिएक्ट नहीं करता है या रेक्टिफिकेशन नहीं करता है तो यहाँ से ये इंडिकेट करते हैं कि क्या हो रहा है, किस तरीके से उसको रेक्टिफाई किया जाए। सर, एक और चीज़ मैं जानना चाह रहा था, यहाँ पर एक और इंस्ट्रक्टर बैठे हुए हैं कि किस तरीके से वो चीज़ों को मैनेज कर रहे हैं। यहाँ एक डेस्क ये है और साथ में ये डेस्क है, क्या है दोनों में फ़र्क क्या है?
ये हमारी मेन इंस्ट्रक्टर डेस्क है, जहाँ से जो कोई भी प्रोग्राम हम बना करके यहाँ से फीड करते हैं। जैसे 40 मिनट्स के राइड में एक 8 से 10 फॉल्ट हम डाल करके एक प्रोग्राम लोको पायलट्स को दिया जाता है। तो जब वो लोको पायलट ट्रेन के अंदर या Simulator के अंदर जाता है तो उस पूरे 40 मिनट के सेक्शन में क्या-क्या उसने एक्टिविटी करी है वो सब यहाँ से हम ऑब्जर्व करते हैं। ये हमारा एक स्टेशन मास्टर का पार्ट रोल प्ले करते हैं, कोई उसको कम्युनिकेशन करना है तो वो इनके थ्रू करता है।
तो यहाँ पर वो कम्युनिकेशन जो भी हो रहा है वो यहाँ सुनाई देता है और जो इंस्ट्रक्टर हैं वो लगातार बताते रहते हैं कि क्या-क्या करना है। हमारे साथ इंस्ट्रक्टर भी हैं, उनसे भी हम जानेंगे कि किस तरीके से क्या-क्या चीज़ें चल रही। यहाँ पर आप बता सकते हैं कि क्या कर रहे हैं आप?
यहाँ पर मैं सिनेरियो पे गाड़ी चलवा रहा हूँ और ड्राइवर साहब हर एंगल से हर ट्रैक पर जो भी फीचर आ रही है उसको बड़ी बारीकी से देखते हैं। हम नई नई फीचर्स डालते हैं। जैसे कि आप देखेंगे आगे गाय है तो गाय हमने डाली हुई है और ड्राइवर साहब विशलिंग कर रहे हैं और विशलिंग करते ही हमारी गाय हट गई है, साइड में हो गई है। तो ये इस तरीके की और हम जो भी प्रॉब्लम्स लोकों में रनिंग में आती हैं उन सभी फॉल्टों को हम पहले से इस सिनेरियो में डाल के रखते हैं और इसके अलावा हम फॉग वगैरह भी डाल सकते हैं इसमें। जैसे कि हम फॉग डाल रहे हैं, अब ये जैसे फॉगी वेदर हो गया तो ड्राइवर क्या प्रिकॉशन ले रहा है, किस तरीके से अब इसे गाड़ी चलानी चाहिए, ये सब गाइडलाइन इनको दी जाती हैं और हम यहाँ पर उस पर फोकस करते हैं कि वो कितने अफेक्टिव तरीके से इस काम को अंजाम दे रहे हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग-अलग कंडीशंस जनरेट की जा सकती हैं और सिर्फ एक ही क्लिक से जनरेट हो जाती हैं, यानी ये पूरा का पूरा एनिमेटेड है। सबसे बड़ी बात यह है कि इस तरीके की कंडीशंस हैं। अब जैसे ब्रिज है, ये एनिमेटेड ब्रिज है, लेकिन किसी एक रास्ते पर इस तरीके के स्ट्रक्चर पड़ते हैं, उसको देखकर बनाया गया है। और यहाँ अलग-अलग चीज़ें हैं, ये अंदर जो हम कह सकते हैं लोको केबिन के अंदर जो चीज़ें रहती हैं उनको यहाँ पर दिखाया गया है। और एक और चीज़ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो गाड़ी है या हम कह सकते हैं कि इंजन के बाहर किस तरीके से पूरी ट्रेन दिखती है, उसमें क्या-क्या जनरेट होता है उसको भी यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ जो आप अलग-अलग स्थितियाँ बनाते हैं, इसके लिए पहले से तैयारी रहती है, इंस्ट्रक्शन रहते हैं?
जी, पहले से। अभी हमारे को जैसे सर्दियाँ आती हैं तो हमारे ट्रैक में कुछ फ्रैक्चर वगैरह हो जाते हैं, तो वो भी हम डालते हैं कि वो अगर आता है, जैसे मैंने अभी डाला हुआ है रेल फ्रैक्चर इसमें, कि ये अगर ड्राइवर को मिलता है रेल फ्रैक्चर तो वो क्या एक्शन लेते हैं, वो सभी चीज़ें हम मेज़र करते हैं। यहाँ पर मैंने डाला हुआ है और उधर बरसात भी हो रही है, मैं इस बरसात को कम भी कर सकता हूँ, ख़त्म भी कर सकता हूँ और बढ़ा भी सकता हूँ। तो ये देखो रेल फ्रैक्चर आने वाला है, अभी पूरे इस पे झटका लगेगा और ड्राइवर साहब को इमरजेंसी लगाकर अपनी गाड़ी अगर ज़्यादा है तो रोकनी चाहिए और रोकने के बाद वो उस जगह का निरीक्षण करेंगे कि वो रेल फ्रैक्चर कितना है। अगर उससे पहले रोक लेते हैं लेकिन इतनी पास से दिखाई, पास से दिखाई देता है तो हमारी गाड़ी ऊपर चली जाती है। तो उस स्थिति में ड्राइवर साहब का क्या एक्शन है वो देखना होता है हमारा। सतपाल जी, रेल फ्रैक्चर आया है, इमरजेंसी लगाओ।
तो यहाँ पर उसी तरीके की कंडीशन पैदा की जाती हैं जो अमूमन ट्रैक पर होती हैं। जैसे रेल फ्रैक्चर की अगर हम बात करें तो जाड़ों के दौरान रेल फ्रैक्चर एक आम बात होती है, लेकिन उसका नुकसान ना हो, सबसे बड़ी बात ये होती है कि नुकसान ना हो, इसकी पूरी कोशिश की जाती है। क्योंकि रेल फ्रैक्चर हुआ, अगर आपको पता है या इन्फॉर्मेशन है तो आप जान जाते हो कि आपको करना क्या है। तो रेल फ्रैक्चर अमूमन दूर से तो दिखता नहीं होगा, कोई भी लोको पायलट जब इंजन निकलता है तभी जान पाता होगा।
जी बिल्कुल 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 सही कह रहे हैं आप। जब इंजन निकलता है तो जंप करता है हमारा लोको और उस समय ड्राइवर साहब बड़े अलर्टनेस रखते हुए तुरंत अपनी गाड़ी को रोकते हैं और रोकने के बाद उसका निरीक्षण करते हैं कि ये रेल फ्रैक्चर कितनी लेंथ में है। अगर वो ज़्यादा लेंथ में तो वहीं रुकेंगे, वहाँ पर पीडब्ल्यूआई स्टाफ जो इंजीनियरिंग स्टाफ है जो हमारा ट्रैक सही करता है उसको बुलाया जाएगा। वहाँ पर ड्राइवर साहब को अगर वहाँ से निकालना है तो कॉशन इशू होगा उनको और उस स्पीड से पंद्रह या दस या बहुत स्लोली तब उसको वो पार करेंगे। उनके अगर नॉर्मल है, जा सकती है गाड़ी, तो हम एक धीरे धीरे करके उसको पार करते हैं और नेक्स्ट स्टेशन पर पहुंचकर हम स्टेशन स्टाफ को बताते हैं कि वहाँ पर रेल फ्रैक्चर है, आप उसका निरीक्षण कराइए, उसकी लेंथ लगभग इतनी है जो हम मेज़र करते हैं। फिर स्टेशन मास्टर फिर उस आगे की कार्रवाई करता है, उसका मेंटेनेंस कराते हैं।
क्या नाम है भाई साहब आपका?
Govind Kumar Sharma, loco instructor, electric training centre Ghaziabad.
तो गोविंद जी तमाम जानकारी दे रहे हैं, बता रहे हैं कि किस तरीके से ये ट्रेनिंग दी जाती है और ये ट्रेनिंग वाकई महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ पर जो भी आप देख रहे हैं वो अत्याधुनिक है। और ख़ास बात यह है कि यहाँ इस सेंटर से तकरीबन 5000 लोगों को हर साल ट्रेनिंग दी जाती है। तो जो भी लोको पायलट्स हैं, अगर हम उनकी बात करें तो उनको इस एग्ज़ाम को पास ही करना होता है, यानी ऐसा नहीं है कि आप इससे होकर गुजरेंगे नहीं। और लिहाजा यही बात है कि भारतीय Railway किस तरीके से लोगों को सुरक्षित घर पहुंचाती है। उसमें उसकी पूरी कोशिश की जाती है कभी कोई गड़बड़ ना हो, क्योंकि जब हम ट्रैक की बात करते हैं तो तमाम जगहों पर आवारा पशु भी हैं जो उसको क्रॉस करते हैं, खुला हुआ ट्रैक है और प्रेशर भी है कि आपको टाइम पर गाड़ी पहुंचानी है, साथ ही साथ स्पीड बढ़ाने की भी बात की जा रही है। ये सारे चैलेंजेज हैं भारतीय Railway के सामने और इन सब के बीच में जो सबसे बड़ी बात यह है कि ट्रेनिंग को किस तरीके से महत्वपूर्ण बनाया जाए, साथ ही साथ बेहतरीन बनाया जाए, वो काफ़ी ज़रूरी है। कैमरामैन डी के शर्मा के साथ सिद्धार्थ, NewsStation, गाजियाबाद।
चलो।